दोस्तों, इन दिनों एक मुद्दा भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री से लेकर चुनावी जगत तक काफी वायरल हो रखा है कि आखिर में ऐसा क्या हुआ कि भैया ऐसा क्या हुआ कि भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के पावर स्टार Pawan Singh ने भाई चुनावी जंग से अपना नाम वापस ले लिया। यानी कि भाई आप लोगों को याद ही होगा कि जब बीजेपी ने यानी कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की थी, जिसमें भाई हमारे पावर स्टार यानी कि Pawan Singh का भी नाम हम लोगों के सामने आया था कि भाई वो इस बार के लोकसभा चुनाव में चुनावी जंग की शुरुआत करेंगे आसनसोल के सीट के लिए। यानी कि भैया वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उम्मीदवार बने थे आसनसोल के सीट के लिए और उनका मुकाबला इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के शॉटगन यानी कि खामोश Strudhan Sinha से होने वाला था। लेकिन इससे पहले कि Pawan Singh और Shotgun Strudhan Sinha के बीच में यह मुकाबला हो पाता लोकसभा सीट के लिए कि भैया उससे पहले ही Pawan Singh ने सबको ये बात कहकर चौंका दिया कि भाई अब वो चुनावी रंग में नहीं रंगने वाले हैं, वो चुनाव नहीं लड़ने वाले हैं। यानी कि भैया उनको लेकर पहले ये जानकारी हम लोगों के सामने आई थी कि भाई जैसे ही उनकी उम्मीदवारी फाइनल कर दी गई, उनको सीट मिल गया बीजेपी की तरफ से, तो भैया वो काफी खुश थे और उन्होंने बधाई दिया, लिया और अपने दोस्तों के साथ में सेलिब्रेट भी किया और भाई ताल ठोक कर ये बात कहा कि भैया हम इस चुनाव में उतरेंगे, लड़ेंगे और जीतेंगे भी। लेकिन ऐसा क्या हुआ पंद्रह घंटों में कि भैया चौबीस घंटे होते होते Pawan Singh ने सबको ये बात कह दिया कि टाटा बाय बाय, खत्म, नहीं लड़ेंगे वो चुनाव। तो भैया उनके इस कदम को लेकर कई सारी खबरें हम लोगों के सामने आई, लेकिन जो अहम खबर हम लोगों के सामने आई कि भैया उनको जैसे ही बीजेपी ने उम्मीदवार के तौर पर उतारा था आसनसोल के सीट के लिए कि भैया उनके नाम को सुनते ही भाई अभी जो वर्तमान में सरकार है ना बंगाल में यानी कि टीएमसी, वो बिफर गई इस बात को लेकर कि भाई ये किस उम्मीदवार को बीजेपी सीट दे रही है। और भाई उन्होंने एजेंडा शुरू कर दिया Pawan Singh के खिलाफ। यानी कि ये बात कही जाने लगी कि भैया Pawan Singh जो कि भैया भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के एक जाने माने सिंगर हैं, उन्होंने बंगाल की महिलाओं को लेकर बहुत ही अजीब अजीब तरह के गाने गाए हैं। यानी कि भैया उन्होंने बंगाल की महिलाओं के लिए मतलब ऐसे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया है कि जिसका बखान नहीं किया जा सकता है, यानी कि वो महिला विरोधी हैं, उनके ऊपर ये आरोप लगने लगे और उसके साथ ही भैया ये दबाव बनाया जाने लगा कि अगर ये उम्मीदवार आ रहा है बंगाल में भैया चुनाव लड़ने के लिए आसनसोल की सीट के लिए, तो ये एक गलत मैसेज है। तो भाई इसके साथ ही जो नेगेटिविटी शुरू हुई Pawan Singh के खिलाफ कि भैया उसी की वजह से Pawan Singh ने इस सीट को त्याग दिया, ऐसी जानकारी हम लोगों के सामने आई। अब भाई Pawan Singh के इस उम्मीदवारी को छोड़ने के बाद, यानी कि भैया जब उन्होंने ये घोषणा कर दिया कि वो अब आसनसोल की सीट के लिए नहीं लड़ेंगे, यानी कि उन्होंने चुनाव से तौबा कर लिया है, टाटा बाय बाय कर लिया है, तो अब उनके द्वारा इस छोड़े जा रहे सीट को लेकर यह जानकारी हम लोगों के सामने आ रही है कि भैया अब Pawan Singh की जगह इस जगह पर लड़ने वाली है अक्षरा सिंह, यानी कि भैया अक्षरा सिंह को लेकर यह जानकारी हम लोगों के सामने आ रही है कि भैया बीजेपी जो है वो अक्षरा सिंह को Strudhan Sinha के अपोजिट उतार सकती है। तो भाई तू डाल डाल मैं पात पात का अभी खेल चल रहा है भाई, चुनावी रंग में कहे या जंग में कहे, लेकिन Pawan Singh के द्वारा इस फैसला को उठाने के बाद तो भैया उनके दीवाने जो हैं वो काफी मायूस हो गए हैं। और Pawan Singh से जो लोग मोहब्बत नहीं करते हैं ना, वो उनको लेकर ये बात कह रहे हैं कि जो गाएगा वही काटेगा, यानी कि भैया उन्होंने जो पहले गलतियां की हैं उसके वजह से ही उनको ये बड़ा खामियाजा उठाना पड़ रहा है, ऐसी बात कही जा रही है। तो भैया नो डाउट यहां पर हम भी ये बात कहना चाहेंगे हमारे भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के सिंगरों से कि भैया सबको जवाब तो देना पड़ता है भाई, और यही वजह है कि आज हमारी भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री है वो कहीं ना कहीं अपने इन्हीं फुहरपनों की वजह से काफ़ी आलोचनाओं का शिकार बनती है। अब मुझे ऐसा लगता है कि भैया इस झटके के बाद अब भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के जितने भी बड़े-बड़े सिंगर हैं उनको भी ये सबक मिल गई होगी कि भैया आगे चलकर अगर वो अपने लाइफ में कुछ बड़ा करने जाएंगे तो उनके द्वारा किए गए कामों की वजह से उनकी आलोचना आगे हो सकती है। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा कि भाई अब जो ये खबर निकल के आ रही है कि भैया Pawan Singh की जगह अक्षरा सिंह शॉटगन का मुकाबला करेंगी आसनसोल से, तो भाई इस मुकाबले में जीतेगा कौन? अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। तो Viral Film Review से जुड़े हुए और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।